हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अब हमको जो आगे तैयारी करना है मेंस की, ग्रेड वन का तो डेट आ चुका है, grade1 English का आपके पास थ्री मंथ है आज से, ठीक है, जो मेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं। ग्रेड टू का जिनके अभी एग्ज़ाम हुआ है उनको भी पता चल गया है कि भैया कितने नंबर आए हैं, तो उनके पास भी तीन महीने से तो ज़्यादा ही टाइम है, ठीक है। तो अब जिनका प्री निकल गया है तो कई सारे लोग क्या है फिर आराम से बैठ गए, है ना। आराम से नहीं बैठना है, आपको तैयारी आज से ही शुरू करनी पड़ेगी। एक और मैं बात करता हूँ कि वो लोग से ग्रेड वन का तो रिजल्ट आ चुका है, लेकिन ग्रेड टू जिन्होंने अभी एग्ज़ाम दिया है तो कोई बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बॉर्डर पे हैं, है ना, जैसे कि सेवेंटी फोर, सेवेंटी थ्री, इधर बात करें तो nine, eighty nine, eighty seven, eighty eight, तो वो लोग भी तैयारी शुरू करें धीरे धीरे, है ना, अपने आप को मोटिवेट रखें, क्योंकि ग्रेड वन में भी नंबर बढ़े थे, ठीक है। जब नॉर्मलाइजेशन हुआ था तो उस समय कई लोगों के जैसे जो सेवेंटी टू वाले थे वो सेवेंटी सिक्स पे चले गए, है ना, जबकि जो ग्रेड टू का पेपर था वो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा, मतलब ऐसा पूछा गया था कि एक ही चैप्टर से सब क्वेश्चन पूछ लिए, है ना, जैसे सिनोनिम भर भर के पूछ लिए, है ना, ग्रामर एक ही चैप्टर में से सारे दे दिए चालीस पचास क्वेश्चन। तो इस हिसाब से जो पेपर का लेवल था और जो बच्चे निकले हैं तो उस हिसाब से नंबर डेफिनेटली बढ़ेंगे। कई बार क्या होता है क्वेश्चन गलत हो जाता है, दो क्वेश्चन एक साथ आ जाते हैं, एक जैसे दो क्वेश्चन आ जाते हैं, तो वहाँ पे भी नंबर बढ़ता है। तो जिन जो लोग ऐसे हैं तो उनके नंबर बढ़ेंगे, तो वो लोग अपने हिसाब से धीरे धीरे तैयारी करना शुरू कर दें, ठीक है। इसके बाद अब बात करें कि जो अब तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि ग्रेड वन की बात करें, ग्रेड वन में डेट आ चुकी है तीन महीने। अब हम लोग रणनीति बनाते हैं पंद्रह दिन बाद, वो पंद्रह दिन पहले मतलब कि पंद्रह दिन की रणनीति, पंद्रह दिन बाद एग्जाम है, वो पंद्रह दिन की रणनीति ये होती है कि आपने जो पढ़ा हुआ है उसको रिवाइज करें। लेकिन अभी की रणनीति ये है, अभी आपके पास तीन महीने हैं और आप देखिए कि आपने इतना समय दिया है, मतलब है ना, आप सब कुछ तैयारी करते हुए यहाँ तक आए। तो अब बात यह है कि अब तीन महीने हमारे पास हैं, ठीक है। अब इन तीन महीनों में आपको बिल्कुल भी मतलब फ्री नहीं रहना है, जब भी टाइम मिले हमको तैयारी करना है, बस बात खत्म। समय आपको निकालना पड़ेगा। सब तरह के लोग होते हैं, कोई ऐसे हैं कि सर हमारे हमको टाइम नहीं मिलता, तो वो टाइम निकालना पड़ेगा। जीवन आपका है, ठीक है, नौकरी भी आपकी लगेगी, तो आपको समय पढ़ने के लिए निकालना पड़ेगा। और ऐसी भी बात नहीं है कि अब पढ़ने में वो बात नहीं रही पहले वाली कि बहुत तकलीफ होती थी, किताबें, बहुत सारी किताबें, फ्रस्ट्रेशन। आजकल तो माहौल ऐसा हो गया है कि आपको खुद को पता है समय इतना बदल चुका है कि आपके पास शानदार शानदार वीडियोज़ अवेलेबल हैं, आराम से आप चीज़ों को बड़ी आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। तो अभी से आपको तैयारी शुरू करना है और एक बात अपने दिमाग में ये रखना है कि मान लीजिए आपका सिलेबस है, कई सारे लोग मेरे से क्वेश्चन पूछते हैं कि सर आप ये बताइए कि जैसे ग्रामर है और लिटरेचर है तो इनका क्या वेटेज रहेगा। तो देखो मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि मान लो आपके लिटरेचर में एक चैप्टर है मैकबेथ, ठीक है, तो हो सकता है कि मैकबेथ में से तीस प्रश्न पूछ ले, ठीक है, ये अपने मन से नहीं कह रहा हूँ, ये तो मैं कब से ही कहता आ रहा हूँ, क्योंकि सिलेबस जो होता है, जैसे मान लो आपके सिलेबस है उसमें बीस चैप्टर है, तो बीस चैप्टर है तो वो सिलेबस पूरा दिया है आपको। अब उसमें से मान लो किसी एक चैप्टर में से दस प्रश्न पूछ ले और नौ चैप्टर में से कुछ पूछे ही नहीं, ऐसा होता है। तो इसलिए आपको एक एक चैप्टर पढ़ के जाना पड़ेगा। बहुत सारे लोग शुरू से ऐसा करते आए हैं कि केवल लिटरेचर लिटरेचर वो करते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि नंबर ग्रामर का भी वही नंबर आता है, लिटरेचर का भी वही एक नंबर आता है। ऐसा नहीं है कि लिटरेचर के नंबर के ऐसे फूल लगे हुए रहते हैं या अलग से, ऐसा कुछ नहीं रहता है, जैसा ग्रामर का है वैसा। तो आपको अभी से तैयारी शुरू करना है और आपने जो कोर्स तो आपने जैसे ले ही लिया है तो उसके अंदर आपको ग्रामर के हर चैप्टर को डबल पढ़ना है, ये भी ध्यान रखना। ऐसा नहीं कि हाँ सर मैंने एक बार कर लिया, कोई भी चीज़ दूसरी बार जब आप देखते हैं ना तो चीज़ें क्लियर होती है। तो आपको सारी चीज़ों को डबल डबल करना है, प्रैक्टिस भी करना है, लिटरेचर के जो वीडियो मैं आपको दे रहा हूँ उनको भी डबल डबल एक बार पढ़ना है, दो बार पढ़ लोगे तो दिमाग में फिट हो जाएगा। उसके बाद अब आती है बात वोकेबलरी की। तो आपको वोकेबलरी मेरे हिसाब से आज से ही करनी चाहिए। मैं वैसे भी डेली आपके एक पाँच से दस मिनट का वीडियो दूंगा ताकि आपका एक रूटीन बन जाए। तो इसमें आपको सिनोनिम डेली पढ़ने हैं, है ना, आपको एंटोनिम डेली पढ़ने हैं, आपको ईडियम्स डेली पढ़ने हैं, आपको फ्रेजल वर्ब डेली पढ़नी है, है ना, ये सारी चीज़ें आपको डेली पढ़नी पड़ेगी। वोकेब का अथाह सागर होता है। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि मैं वोकेब पढ़ाऊंगा, लेकिन मैं, आप बताइए कि इतने कम समय में कितनी पढ़ा दूंगा, है ना, क्योंकि वोकेब ऐसा नहीं है कि थोड़ी सी हम लोग वो बताते हैं जो तीन चार बार एग्जाम पूछा हुआ हो तो उसको हम आपको बता देते हैं और उसमें से आ भी जाता है। अभी वर्ग दो में आप बात करो तो जो आपका मैंने रूट वर्ड पढ़ाए थे उसमें जो गम वाला बताया था मैंने, गम मैरिज याद है ना आपको, जी वाई एन है ना, वुमेन, तो वो वो आ गया था। फील मतलब लव, मिस मतलब हेट, वो आ गया था। इसके अलावा कई सारे वर्ड आए थे, पेक्यूलियर आया था, क्रेडुलस आया था, कैप्रिशियस आया था, नोटोरियस आया था। मतलब ये बहुत बड़ी बात है कि आपकी मतलब दस नंबर की वोकेब में पाँच वो आ गई जो हमने पढ़ी है, और हम तो ये समझ लो कि एक दस परसेंट पढ़ पाते हैं क्योंकि समय हमारे पास इतना रहता है। तो आपको कोशिश अभी से करनी है कि एक कॉपी बनाएं, उसमें दस पंद्रह वर्ड, दस पंद्रह वर्ड, दस पंद्रह वर्ड लिखते जाएं। आप एक किताब भी ला सकते हैं, एक बुक आती है, हालांकि वो बुक जैसी है, जैसे कि उस बुक में क्या है कि सभी एग्जाम में जितनी भी सभी एग्जाम हुई है, केवल ग्रेड वन की बात नहीं कर रहा हूँ, और ऐसा भी नहीं कि ग्रेड वन में पूछा है वही आपके ग्रेड वन टू में आएगा। एसएससी, बैंक, जिसमें भी जो वोकेब पूछी है वो सब वोकेब उसमें आपको मिलती है, और सामने लिखा भी होता है कि ये दस बार पूछी हुई, ये पाँच बार, ये आठ एग्जाम है ना। तो वो बुक आप मंगा सकते हैं, ब्लैक बुक के नाम से आती है। हालांकि ये बुक जो है ये मतलब ये समझ लीजिए कि थोड़ी सी मतलब लेंदी रहेगी आपके लिए, है ना, जैसे कि ये इस टाइप से आती है, ये ब्लैक बुक करके आती है, इंग्लिश वोकेबलरी रहती है, मतलब इसमें ऐसी काली बुक है ये, तो इसमें से आप पढ़ सकते हैं। अगर आपको, जैसे मैं आपको एक बता रहा हूँ, राय दे रहा हूँ मेरी तरफ से, है ना, क्योंकि मैं भी वोकेब काफ़ी सारी इसमें से पढ़ाता हूँ, ठीक है, क्योंकि इसमें वो वोकेब है जो रिपीट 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 होती रहती है, तो आप चाहें तो ये किताब से पढ़ सकते हैं, है ना। इसके अलावा ग्रामर के आपने नोट्स मंगवाई रखे हैं मेरे, है ना, उसमें भी वोकेब है, लेकिन उसमें लिमिट है, क्योंकि ये पूरी किताब ही वोकेब की है, है ना, उसमें लिमिट में दे रखा है कि ये ये इंपॉर्टेंट है, है ना, वो वाली बात है, आप खुद समझ सकते हैं इस बात को। तो आपको ये वोकेब अभी से शुरू करनी पड़ेगी, स्टार्टिंग से आप शुरू करो, है ना, तो धीरे धीरे आपका बेस बनेगा। इसके अलावा अपने दिमाग में अभी से ये रखो कि मुझे कैसे भी करके अपने जहाँ आप पढ़ रहे हो वहाँ पे लिख लो कि भैया चालीस हज़ार रुपये क्रेडिटेड इन, मैंने पहले ही बताया है कि forty thousand rupees credited in your account, ये लाइन लिख लो बड़े अक्षर में, डेफिनेटली आप ये चीज़ पा लेंगे, क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करता है हंड्रेड परसेंट। तो आप इन चीज़ों को अभी से करिए, ये बहुत ज़रूरी है। ग्रामर दो डबल पढ़िए, वो ग्रामर में छोड़ना नहीं है। बहुत सारे लोग प्री में भी बहुत सारों ने क्या करा, सर हमको तो ग्रामर तो कर लेंगे। अरे कर लेंगे, एक बार देख लो क्या जाता है, हैं। तारक मेहता का उल्टा चश्मा के एपिसोड, एक ही एपिसोड चार बार देख ही रहे ना, हैं। सास भी कभी बहू थी, उसे एक एपिसोड को चार बार देख रहे हैं, इसको दो बार देख लोगे तो क्या चला जाएगा। बहुत सारे लोग जैसे कहते हैं सर ग्रामर तो कर लेंगे, रिस्क क्यों लेते हो, हैं भाई, नौकरी का सवाल है, छोटी मोटी बात तो है नहीं। तो समय से आप करें, है ना। इसके अलावा जो ग्रेड वन वाले हैं उनका तो जैसे मैंने कोर्स लॉन्च कर दिया है, ये वाला कोर्स है टू फोर थ्री सिक्स, मतलब ये आपके टू फोर नाइन नाइन कटेंगे, पच्चीस सौ रुपये। तो ये कोर्स है, इसमें मैंने कंटेंट भी देखो खूब सारा डाल दिया है। ये जो ग्रेड वन है उनकी बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो ये देखिए आप, ये यूनिट वन में 87 वीडियो है। जैसे बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि अभी तो सर कोर्स में वीडियो तो कम है, अरे कम है, इनको पढ़ने में सत्तासी दिन लगेंगे आपको, एक वीडियो भी रोज़ देखोगे तो, है ना। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि ये वोकेबलरी के 25 वीडियो मैंने डाल दिए, बाकी मैं वीडियो अपडेट करता जाऊँगा मेरे हिसाब से, लेकिन वोकेब आप अपने हिसाब से भी पढ़ लेना। इसके अलावा फिगर ऑफ स्पीच कंप्लीट है, यूनिट आठ तक कंप्लीट है, और यूनिट नौ आज कंप्लीट कर दूंगा मैं, पूरी खत्म। इसके बाद यूनिट दस में भी कुछ वीडियो अपलोड हैं, बारह में है, सत्रह में है, है ना, अठारह में है, उन्नीस में है। इसके अलावा मैंने यहाँ पे आप देखो यूनिट सत्रह जैसे आप जाओगे तो पोइट्री शुरू कर दी है, है ना। पोइट्री में ये हमने स्टार्ट कर दिया है टिंटन एबे वाला, ये देखो बहुत शानदार, मैं आपको पढ़ा भी ऐसा रहा हूँ कि एक बार में दिमाग में आपकी चीज़ें छप जाएगी, ठीक है। ये देखो बिल्कुल टिंटन एबे का पूरा फोटो वोटो लगा के, मतलब पढ़ाने का मैं तरीका मेरे हिसाब से ऐसा रखता हूँ कि एक ही बार पढ़ना पड़े, लेकिन फिर भी मैं बोल रहा हूँ दो बार पढ़ो, ठीक है। तो ये टिंटन एबे हमने शुरू कर दिया है, और साथ ही साथ में क्या होता है, इसकी पीडीएफ भी मैं आपको देता हूँ ताकि आप एग्जाम टाइम पे रिवीजन कर सको। ये पीडीएफ है पूरी, सब एक एक चीज़ इसमें लिखी हुई है और डिटेल मैंने आपके लिए शानदार निकाल रखी है ये। तो ये आप कोर्स लेके और शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो तैयारी देखिए आज से ही करेंगे तो आपका काम चलेगा। और आपको ये रखना है कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है, ठीक है, हाँ, क्योंकि नौकरी का सवाल है। ये जो ग्रेड वन का जो कोर्स है ये लॉन्च हो चुका है, टू फोर नाइन नाइन इसके प्राइस है। ये आप layer three education app download कर लें, वहाँ से मिल जाएगा, है ना, layer three education app. Grade two वाले जिन्होंने प्री लिया था और जिनका प्री निकल चुका है तो वो अभी वही कोर्स पढ़ें जो आपके पास है। जिन्होंने पहले प्री नहीं लिया था तो वो अभी जो कोर्स है वो ले सकते हैं। बाद में जब मेंस का आएगा तो डिफरेंस अमाउंट जो भी होगा, क्योंकि आप बाद में ले रहे हैं प्री के बाद, तो डिफरेंस अमाउंट आपको जमा करा के वो कोर्स भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आप अभी लेके कम से कम पढ़ना शुरू कर सकते हैं जो ग्रेड टू का अवेलेबल है। ग्रेड वन का ऑलरेडी जो सिलेबस आ चुका है, क्योंकि ग्रेड टू का भी बदलेगा। और किसी को कोई परेशानी आए तो इस नंबर पर व्हाट्सअप आप कर सकते हैं, double nine double seven six five one two eight two. तो आपको तैयारी आज से ही शुरू करना पड़ेगी, तब जाके रिजल्ट अच्छा आएगा। आप ये सोच ले कि एग्जाम तो आने दो अभी, तो तब इतनी तैयारी नहीं हो पाएगी, क्योंकि बीस यूनिट है आपके, मैं बता दूं। और जो ग्रेड टू वाले हैं उनके भी बीस यूनिट में आठ यूनिट ग्रामर की रहेगी, तो ग्रामर पहले से कंप्लीट करके रखो, ठीक है। I hope कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा। जितने भी लोगों का ग्रेड वन टू निकला है, वैसे लोग कमेंट कम ही करते हैं, पर जो भी करना चाहें तो नीचे लिख सकते हैं सर मेरा ग्रेड वन निकल चुका है, ग्रेड टू निकल चुका है, अपने नंबर भी लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए, thank you, thank you so much.